आज मैं आपसे शेयर कर रही हूं जल्फेर्जी चिकन देजानी की रेसिपी बहुत ही टेस्टी है इस वीडियो को आप लाज सक देखिएगा ताकि कोई भी स्टैप आपसे मिसना हो वीडियो को स्टाट करते हैं जल्फेर्जी चिकन बिर्यानी बनाने के लिए हम पहले राइस को बॉil कर लेंगे मैंने राइस हैं 250 ग्राम को मैंने 30 मिन्ट पहले सोप कर दिया था अच्छा वाटर मैंने लिया है और वाटर मैंने लिया है 6-7 ग्लास और वान टीश्पून चो अब इसको बाइल करने दो और अब भी बड़तन ले ले लें आगे लेडे इसों अब सबसे पहले है कि आई करें इसे एक पैनीसिमने लाय। पानी बाइल हो जाएगा तो इसको डिसकाट करणूगी और फिर एंदर आड़ कर दूंगी और पूरी संदुरे और ये अलते हैं पानी बॉइल हो गया है अब मैं इसमें राइस शामिल करते हूँ अब मैं इसमें वन टेबी स्पून ऑईल डाले के और इसको कबार करणेंगे इसको मैं एक कनी रह जाएगी इस वक तक कुक करणेंगे अब मैं राइस को चैक कर दूँगी जब एक कनी रह जाए तो बस इसके वाटर को मैं स्ट्रेंड कर दूँगी अब मैं राइस कब पानी स्ट्रेंड कर दूँगी एक छंडी रखके नीचे मैंने एक बोल रख लिया है इसारा पानी इसके अंदर अब मैं फ्राई करूंगी वेजिस को वेजिस को क्राई करने के लिए और एक मैंने च्रिम्द म्रू नियुकर एक मैंने नियुकर 15 बेजिया है रहा हमागो battery da जो रास आपने बॉइल लिए थी टेबिल स्पून में वाइट डालूगी अजाए रास में बोईल गड़ने के बाद अज़का साओ गरम हो जाए तो माइट शिम्ला में आड़ करूगी अच्छा अब शिम्ला में डाल लिए हुआ जूज़ को प्राई करूंगी में हरुष्णक्राचाइट करूंगी हलका सा इंको फ्राईट कर सक जो निकाल दूएागा मेन्से प्राइटी हम मेट में आप म capaz से नहीं कि बड़ी में को एक मिनित में प्राई करूंगी फिर टामाटर एक कर पी अःट करूंगी अब मैं वेजिस को मैं कुप करके और इंको बहार निकाल दूंगी अब मैं वेजिस को निकाल रहे हूं अब हमने चिकन लिया है तो फिफ्टी ग्राम वेजिस भी हमारी फ्राइब हो गई है अब हमने चिकन लिया है तो फिफ्टी ग्राम वन टेबिल स्पून सिर्का यह भी मैं इसके अंदर आड कर दूंगी वन एन हाफ टी स्पून मैंने लहसा नतर का पेस्ट यह भी इसके अंदर आड कर दूंगी वन टी स्पून मैंने फॉल दिया है और तोया सॉस लिया है यह भी इसके अंदर आड करके इसके अंदर आड कर दी है मैंने इसको मैं मिक्स कर लूंगी मिक्स करके एक बटन में मैं अब अब जागी है अब आड कर लेंगे अब तोया स्पून में अब लूंगी में इसमें चीज आड करिये यह दाल के मैं इसके इंदर इसको साइट पर चिकन को कुक करूंगी उसमें मैंने ओल डाल दिया है कब आप क crom k caus自 आखा है अब को मैं थोड़ा सा कम मैं ए यह खेस घर तो में इसमें थे जाए तो मैं तीन मैं इस्माल साइज की प्याज कर पेस ली है अब मैं इस ओएप मैं दोन गड़न अब मैं इस आड कर दूंगी आप मैं इसमें हुए यह जमें प्याज बचाया है प्याज अब देखे जाए अब लिए प्याज और निज भी प्याज है प्याज आड़ा करें ने जाएक करणा है इसको फ्राइख करूँगी इसमें चिकन को नहीं करना है इतनी देर चीजें जाएंगी प्यास प्राई हो जाएंगी इतनी देर इसमें यह चीजें लगा के रखा अब मैं इसमें चिकन एड़ करूंगी चिकन डालके मैं अच्छी तरह इसको मिक्स कर दूँगे इसके बार में इसमें वन टेबिल स्पून चिल्ली सॉस एड़ करूँगी तो में चिल्ली स्पून सब्सक्राइब दूदी तक यह में अच्छी तसपून दुबारा से सोयो सॉस आड़ कर रहे हूं। नमक मैंने अड़ कर दिया था चिकन में। अब मैं इसके अंदर आड़ कर रहे हूं। 1 टी स्पून ब्लैक पेपर 1 टी स्पून कुटी विलाल मिच्ट दोनों 1 मिन टी स्पून इसमे डाल दूं। हल्दी 140 स्पून अड़ कर रहे हूं। अब इसको मैं ने कवर कर रख दिया है। मेडियम फ्लेम पे मैं इतनी देर कुट करेंगे तिकन हमारी घरते है। अग्छी ने कैसे जाएं कॉककुट हो गय है। मैं टेबली स्पून कॉट फ्लोर को बिशान पेप नहीं कर लिया थे हम्मेश कंटीं कटीं डिशावाताय। मोः चाहतना अड़ क्यש बर विश्क कर दो है अड़ करें। 2-3 मिन्स के लिए राइस की और वेजिस की उपर अच्छा जी कॉंटलॉर इसमें पग्या है अब मैं इसमें पह लगाऊंगी सबसे पहले में वेजिस जो मैंने फ्राई की ती यह रालूंगी इसके उपर अब मैं चाबल की तह लगाऊंगी यह राइस मैंने जो वाइल करे थे इसके पर मैं डाल दूगी अब इसके अंदर में धू टोडेबिल स्पून और डालोगी इसके उपर अब अब इसके ऊपर इसके उपर तू टेबिली स्पून इसके उपर पोर कर दूँगी तमाम चीज़े डालने के बार अब मैं इसको कवर करके रख दूँगी दम वाली आज पे मतलब लो फ्लेम पे मैं इसको दम कर दूँगी तस मिनट के रिए टैन मिंट्स के बाद मैं इसको सर्थ पलूँगी टैन मिंट्स हो गए है अब मैं राइस को मिक्स कट दूँगी फ्लेम को आफ कट दूँगी राइस मिक्स करें है मैंने अब मैं इसको सर्फ करूँगी जल्फिर्जी चिकन बिर्यानी का फाइनल लूप देख लें आप इसको आप जरूर ट्राइ कीजिएगा बहुत ही टेस्टी है और मुझे फीड़बेक दीजिएगा पर यह एसी बीज़ आपको अच्छी लगती हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अल्ला अप्राइब